नमस्कार दोस्तों, Lead India Law एसोसिएट्स के इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हमारे एक दर्शक ने सवाल पूछा है। उनका सवाल यह है कि वो लिव इन रिलेशनशिप में जब वो 20 साल के थे तब से रह रहे हैं और लड़की की उम्र 19 साल के करीब थी तब से रह रहे हैं। लड़के की उम्र चूँकि उस वक्त 21 वर्ष के नहीं हुई थी, इस वजह से उन लोगों ने शादी नहीं कर किया था। अब उनकी एज पूरी हो गई, लेकिन एज पूरी होने के साथ साथ उनके पास 14 महीने की एक बच्ची भी है जिसका जन्म प्रमाण पत्र वो बनवाना चाहते हैं। अब वो जानना चाहते हैं कि क्या शादी से पहले पैदा हुई बच्ची का जन्म प्रमाण पत्र बनवाना है तो कैसे बनवाएं। दोस्तों, मैं आपको यह बता दूं कि अगर शादी से पहले, जैसे आप लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे हैं, अंडर एज में ही आपने लिव इन रिलेशनशिप में रहना तय कर लिया, कानूनी रूप से लिव इन रिलेशनशिप में भी रहने के लिए आपको बालिग होना जरूरी है। लेकिन अगर आप लिव इन रिलेशनशिप में रह रहे हैं और बच्चा पैदा हो जाता है तो वो बच्चा लेजिटिमेट यानी वैध बच्चा होता है और वैध बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र आप बहुत ही आसानी से बनवा सकते हैं। उसमें माता और पिता का नाम आप दोनों का ही होगा। जो कपल हैं वो माता और पिता हैं उस बच्चे के, आप दोनों का बायोलॉजिकल मदर एंड फादर आप दोनों का नाम होगा, उसमें कोई समस्या नहीं है। और शादी से पहले यदि बच्चा पैदा हो गया है, इसमें भी कोई समस्या नहीं है। तो शादी तो बिल्कुल कर ही सकते हैं। अब शादी करने का प्रोसेस आपने अनेक हमारे वीडियो में देखा हुआ है कि आपको पहले आर्य समाज कर लें, फिर मैरिज रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। मैरिज रजिस्ट्रेशन बच्चे के जन्म के बाद का ही क्यों ना हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आपके लिए ज़रूरी यह है कि आप एक बार हमारे हेल्पलाइन नंबर double eight double zero triple four triple five पे कॉल कर लें, वहाँ से आपको बहुत डिटेल में इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। लेकिन अगर आपकी यह चिंता है कि बच्चे के पैदा होने के बाद से, उसके जन्म प्रमाण पत्र बनने के बाद से आप दोनों शादी कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, तो बिल्कुल कर सकते हैं और इसमें किसी भी तरह की कोई समस्या नहीं है। शादी का मैरिज सर्टिफिकेट, जो मैरिज है उसका सर्टिफिकेट चाहे आपके पास बाद में ही क्यों ना आए या बाद में ही शादी क्यों ना करें, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आप आराम से जाएं, जा कर के आवेदन करें और आवेदन करके आप मैरिज आवेदन करके बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र तो बनवा ही सकते हैं, साथ साथ आप मैरिज सर्टिफिकेट भी बनवा लें, शादी करके मैरिज सर्टिफिकेट भी बनवा लें, जो आपके लिए बहुत सही रहेगा, बहुत अच्छा रहेगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो ज़रूर इसको लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।